हेलो दोस्तों, यदि आपके पास हीरो की Xoom है और उसका किक बहुत ज़्यादा टाइट है, जैसे ही अपने किक को लगाते हैं किक नीचे का नीचे ही रह जाता है। यदि ऐसी प्रॉब्लम आपकी स्कूटी के अंदर आती है तो उसका सलूशन कैसे कर सकते हैं, तो इस वीडियो में आपको हम यही बताने वाले हैं। ये देखिए, जैसे ही इसका किक लगाया, किक नीचे का नीचे ही रह गया और बहुत ज़्यादा ये टाइट भी लग रहा है। तो इसको अपने कैसे सही करेंगे, तो हमारे साथ बने रहिए आज की हमारी वीडियो के अंदर। और जो लोग नए हैं हमारे चैनल पर वो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी कोई भी न्यू वीडियोस आए वो आप तक पहुंच पाए और आप लोग उसको देखकर कुछ सीखें और कुछ जान पाएँ। तो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले जो किक वाला कवर है उसको बाहर निकालेंगे। इसके आठ नौ नट हैं, उनको बाहर निकालने के बाद अपने कवर को बाहर निकालेंगे और उसके बाद देखना कि इसके अंदर कितनी ज़्यादा धूल मिट्टी जो वो जमा हो चुकी है और इसको कैसे क्लीन करना है। तो सबसे पहले जो कवर के चारों तरफ नट लगे हुए हैं उनको अपने बाहर निकाल लेते हैं। ये प्रॉब्लम बहुत सारी स्कूटी जैसे यामा की, टीवीएस की, होंडा की, हीरो की, ये हमारे पास हीरो की Xoom है जो टॉप मॉडल निकाली है कंपनी ने। तो इन स्कूटियों के अंदर क्या प्रॉब्लम आती है, जैसे धूल मिट्टी जाती है कल इससे किक कवर के अंदर तो किक बहुत ज़्यादा टाइट हो जाती है, काफ़ी बार तो किक लग ही नहीं पाती। तो उसका सोल्यूशन कैसे करना है वो आज की वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। अभी इस कवर को अपने बाहर निकालेंगे और बाहर निकालने के बाद आपको मैं बताने वाला हूँ कि कैसे इसको क्लीन करना है और कैसे जो किक है उसको अच्छे तरीके से लगा सकते हैं और आराम से ऊपर आएगी। तो चलिए, अभी एक नट मेरा रह चुका है, उसको खोल लेते हैं और खोलने के बाद इसको बाहर निकालेंगे। ये देखिए ओपन हो चुका है और आप लोग इसके अंदर मिट्टी भी, इसके अंदर मिट्टी तो है बट इसके अंदर काफ़ी जो किक की रेचड़ लगी हुई है अंदर की तरफ, ये देखिए जो रेचड़ लगा हुआ है इसके अंदर भी काफ़ी जंग लग चुका है इसके अंदर। तो अभी इसको भी मैं आपको बाहर निकाल के दिखा देता हूँ कि इसके अंदर कितना कचरा जमा हो गया है। ये अभी इसके अंदर धूल मिट्टी जाने के कारण इसके अंदर बहुत ज़्यादा जंग लग चुका है, तो ये काफ़ी टाइट निकलेगी बाहर की तरफ। ये देख लीजिए, ये पूरा का पूरा जो है वो जंग से भरा हुआ है। तो इसको अच्छे तरीके से पहले क्लीनिंग करेंगे, उसके बाद इसको ग्रीसिंग करेंगे। ये देखिए कितनी जो धूल मिट्टी है वो निकल रही है।
इसको अच्छे तरीके से अपने ये देख लीजिए कितनी इसके अंदर जो धूल मिट्टी है वो बाहर की तरफ निकल रही है। आप लोगों ने देखा होगा, काफ़ी बार देखा होगा आपने कभी स्कूटी की सर्विस वगैरह करवाई है तो उन्होंने ये किक वाला कवर भी बाहर निकाला होगा, उसके अंदर मिट्टी निकली होगी। बट ये मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ हमारी वीडियो के अंदर। तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा सबसे बेटर तरीका यही रहता है कि जैसे अपने स्कूटी को पच्चीस सौ, तीन हज़ार, पैंतीस सौ पे अपने सर्विस के लिए लेके जाते हैं सर्विस सेंटर पे, तो वहाँ पे हर प्रत्येक सर्विस पे अपने किक कवर को खुलवाकर उसके अंदर हवा से क्लीनिंग करवानी बहुत ज़रूरी है, ताकि जो धूल मिट्टी है वो इसके अंदर परमानेंट जमा ना हो और अपना जो क्लच शू है वो अच्छे तरीके से प्रॉपर तरीके से काम कर पाए। ये कवर के अंदर भी देख लीजिए कितना मिट्टी जा चुका है। ये समथिंग दो, दो नंबर सर्विस है इसकी और इसके अंदर ही ये प्रॉब्लम आ गई। किक तो बिल्कुल भी नहीं लग रही थी और लग रही थी बट टाइट लग रही थी और नीचे की नीचे ही रह जाती है। ये प्रॉब्लम काफ़ी स्कूटी के अंदर आती है। तो चलिए इसको अभी क्लीन कर लिया है और मेरे पास ये ओरिजिनल एस के एफ का जो ग्रीसिंग है वो है और इसको लगाएंगे। ये एक लिक्विड अच्छा ग्रीस है, अपने को अच्छे क्वालिटी का ही ग्रीस यूज़ में लेना है ताकि जो काफ़ी टाइम तक है वो जमा ना हो और अच्छे तरीके से ये काम भी कर पाए। तो इसको अच्छे तरीके से लगाएंगे और बिल्कुल ये फ्री हो तभी अपने इसके अंदर फिटिंग करेंगे क्लच कवर के अंदर। इस तरीके से अच्छे से ठूस ठूस के इसके अंदर जो ग्रीस है वो एक एक कोने कोने तक पहुंचना चाहिए। इतना अच्छे तरीके से अपने को ग्रीस जो वो लगाना है। इस तरीके से भी लगा सकते हो। और यदि आपके पास इसका एक ल्यूब आता है उसको भी आप इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं, बट सबसे बेटर तो यही रहता है कि अपने ग्रीस ही लगाएं, क्योंकि ये काफ़ी टाइम तक जो है वो ख़राब नहीं हो पाता है। दो से तीन सर्विस तक ये अच्छे तरीके से चल जाता है। बट अच्छा तो वही रहता है जैसे दो या तीन सर्विस के बाद या प्रत्येक सर्विस के अंदर अपने कवर को खुलवाकर क्लीन करवाएं और प्रत्येक बार ग्रीस है वो नया डलवाएं, इसके अंदर लगवाएं, ये वही अच्छा रहेगा। सबसे पहले वॉसल को लगाएंगे और वासल को लगाने के बाद, क्योंकि ये इसके अंदर रेचड़ के अंदर लगाएंगे पहले तो ये लग नहीं पाएगा, और इस तरीके से अपने इसको फिटिंग करेंगे। थोड़ा पीछे की तरफ धकेलेंगे इसको और अभी इसको थोड़ा पुश करना है, ये लग गया। इस तरीके से रेचड़ को फिटिंग करना है और जैसे अपने कवर को निकाला था उसी तरीके से कवर को वापस फिटिंग करेंगे। ये देखिए आप समझ गए होंगे कि ये कितना अभी आसान हो गया है, जैसे कि लग रही है ऊपर आ रही है, वही इसके अंदर होने वाला है। जैसी अपने स्कूटी को यानी कि जो कवर है उसको फिटिंग करने के बाद मैं आपको किक लगा के दिखाने वाला हूँ।
तो चलिए अभी इसको फिटिंग कर देते हैं फाइनली। तो चलिए डियर फ्रेंड्स, ये भी फाइनली जो कवर है मैंने इसको फिटिंग कर दिया है और अभी मैं आपको सबसे पहले किक लगा कर दिखाने वाला हूँ। और यदि दोस्तों आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना कि आपको वीडियो कैसा लगा। और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ चैनल को भी subscribe कर लें। ये देखिए किक इतनी ज़्यादा, ये देख लीजिए टाइट तो लगे क्योंकि एक सौ दस सी सी इंजन है और बट ये लगने के बाद ऊपर भी आ रही है अच्छे तरीके से, तो यही फ़ायदा है इसको क्लीन करवाने का।